रणा माधविद्या संकुल ओनलाइन टीचिंग में आपका स्वागत हैं। मित्रो कक्षा पांच हिंदी इकायाड भरत मिलाप मतलब भरत मेडाप मिलन राम और भरत को। रामायन का पात्र परिचे हैं। हमारी संस्कूरूती में संस्कार देने वाले पात्र राम कथा हमें सुनी है। राम लक्षमान भरत और सत्रूगन तो राम और भरत की यहां मिलन की बात बताई है। राम तो सत्ध धर्म और मर्यादा की मूर्ति थे ही बचन पालन के लिए राम वनवास गए थे। राम ने पुत्रवियोग में प्रान त्याक दिये थे। जब भरत को बात का पता चला भरत को लेने गए थे। अपने मामा के घर था तो वहां से साइनिक भरत को लेने गए थे। तो भरत को पता हुआ, मालूम हुआ कि राम वन में है। तो भरत तो भागा भगा कहां गया राम के पास राम तो जंगल में वनवास गये थे तो जंगल का वनवास का यहां द्रश्य बताया है नाटक है एकांग की नाटक तो यहां पात्र है राम, लक्ष्मान, भरत, सिता और नगर सेवक एक नागरिक माता पिता की आग्न्या का पालन करने है तु रामवन में गये उनके साथ सिता भी गई भरत को इस बात का पता चलने पर अयोध्या के सिहासन पर नहीं बैठे अपितु सिहासन पर राम की खडाव रखकर उन्होंने सेवक की भाती राजकाज किया इसलिए कहा है बाई हो तो भरत जैसा यहां वनका एक भाग है पुटिया के बाहार राम और सिता बैठे है जंगलनों एक भाग छे जुम्पडीनी बाहार राम ने सिता बैठेला छे पास ही धनुष्य बाण लिये लक्ष्माण खड़े है पासेज धनुष्य बाण लईने लक्ष्माण उभा छे द्रश्य एक नाटक का द्रश्य है द्रश्य एक द्रश्य दो तो पहला द्रश्य है राम ने कहा बाई लक्ष्माण जरा देखो तो यह आवाज कहां से आ रही है राम ने कहा बाई लक्ष्माण जरा जो तो आवाज क्या थी आवी रहयो छे लक्ष्माण ने कहा इदर उदर देख कर प्रभू सामने से कुछ लोग आते दिखाई दे रहे लक्ष्माने काईू आम तें जोईने प्रभू, पोताना मोटा भाईने प्रभू कैने बोलावता हता, मान आपता हता, सामेती केटलाक लोको आपता देखाई छे, रामने काहा कौन लोग है जरा द्यान से देखो, रामे काईू कौन लोको छे, जरा द्यान थी, जो तो जंगल लक्ष्मन ने कहा द्यान से देखकर अरे यह तो भरत है साथ ही बहुत से लोग है हमें सावधान हो जाना चाहिए शायद वे लोग लड़ने आ रहे है लक्ष्मन द्यान्थी जोईने कहे चे अरे आतो भरत चे साथे घणा बदा लोको आवे चे सावध थाई जोई आपने कदाच आतो लड़वा माटे पना आवी रहा होई राम ने कहा हसते हुए भाई लक्ष्मन तुम तो बिना बात सक करने लगते हो इतने वर्ष साथ रहकर भी भरत को नहीं पहचाना राम हसी ने भाई लक्ष्मन तुम तो भारे कारण वगर शंका करवा लागे छे आटला वर्ष साथे रहिने पन भरत ने न ओड़ख्यो लक्ष्मन ने कहा उत्ते जीध होकर पहचाना क्यो नहीं उसी माका तो बेटा है जिसने वनवास दिलाया लक्ष्मन तो कई कई माता उपर खुबज गुस्सा माहता इटले गुस्से धाईने बोले छे ओड़ख्यो क्यम नहीं एज मानो दिकरों ने के जेने बनवास अपावे उछे सीता ने कहा इसमें बेचारे भरत का क्या दोस सीता है कहा आमा विचारा भरत नो शोबाग लक्ष्मन ने कहा लिजिये सब लोगी धर ही आ रहे है लक्ष्मन कायू लो बदा आहीं ज आवी रहा छे अवे बिजु द्रश्य छे बरत दोड ते हुए कुटिया के निकट आते है बरत दोड तो चुंपडिनी नजिक आवे छे उनकी आखो से आसुबढ रहे है तेमनी आखो मा थी आसुबढ रहा छे वे राम के चणो में पड़ते है ते राम ना पगमा पड़े छे राम भरत को उठा कर गले लगा लेते है राम भरत ने उबाकरी ने बेटे छे भरत ने कहा रोते हुए मुझे क्षमा कीजिये प्रभू रडता रडता मने माप करो प्रभू भरत यावू कहिऊ आपको वनवास दिलाने में मेरा कोई हाथ नहीं है तमने बनवास अपावं मा मारो कोई हाथ नती आप मुझसे बड़े है तमे तुमारा मोटा भाई छो एमके तमे तुमारा थी मोटा छो आप ही को राजा बनना चाहिए तमारे ज राजा बनू जोईए मैं आपको लेने आया हूँ हूँ तमने लेवा आवे उछू आप सब अयोध्या चलिये तमे बद्धा अयोध्या चालो इन नगरवासियो की भी यही इच्छा है आ नगरवासियो नी पण एज इच्छा छे निरास न की जिये प्रभू निरास न करो प्रभू एमके नगरणा प्रजाने पण निराष्ण करशो नि प्रजा पण इच्छे चे के तमे राज्य करो राम ने कहा बाई बरत मैं तुमारा प्रेम देखकर प्रसन न हूँ रामे का यू बाई बरत हूँ तारो प्रेम जोईने प्रसन न चु किन्तु मैं माता पिता की आग्ण्या का पालन करने वन में आया हूँ परन्तु हुँ माता पितानी आग्ण्यानु पालन करवा माटे वन मा आवे ओचु वनवास पुरा करके ही लवटूंगा वनवास पुरो करी नेज पाचो आवीश एक नागरिक ने कहा नहीं प्रभू, आपको हमारे साथ चलना ही होगा एक नगर्जन साथे छे, एम ने कहिव ना प्रभू, तमारे अमारी साथे जावू पडशे आपके बीना प्रजा दुखी है, तमारा बीना प्रजा दुखी छे प्रजा को सुखी रखना राजा का कर्तव्य है प्रजा ने सुखी राख्वी ये राजा नी फरज छे आगे रामने कहा नगरजनो इस समय माता पिता की आग्या का पालन करना मेरा सबसे बड़ा कर्तव्य है रामे कहिँ नगर्जनो अत्यारे माता पितानी आग्णानों पालन करवू ए मारी सौथी मोटी फरज छे हुँ माता पितानी आग्णाधियम के वनमा आवे ओछू बरत मेरा भाई है बरत मारो भाई छे जब तक माई वनवास पूरा करके न लवटू तब तक भाई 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 आप सबके सुकदुक का द्यान रखेगा भरत मारो भाई छे ज्या सुधी हूं वनवास पुरो करीने पाच्छो ना आबू त्या सुधी भाई भरत तमारा बधा ना सुखदुखनो त्यान राक्षे आप उसके राजा माने तमारे एने राजा मानवानो छे एमके यह मेरा आदेश है ए मारो आदेश छे बरत ने कहा कुछ सोच कर बरत ने कहुँ कईक विचारी ने अच्छा प्रभू जैसी आपकी आग्ण्या सारू प्रभू जेवी तमारी आग्ण्या पर मेरी एक बिनती है उसे स्विकार करे परन्तु मारी एक विननती छे तेनो स्विकार करो रामने कहा, बोलो, क्या चाहते हो, रामे कहुँ, बोल, शुई छे छे, भरतने कहा, मुझे आप अपने पाव की खडाव दे दे, भरते शु कहुँ, जुँ आईया चीत्रमा बतावे छे, हाथ में खडाव है, पाव में पहनने के लिए, चाखडी, तो बरतने कहा, मुझे आप अपने पाव की खडाव दे, दे दो, मने तमारा पगनी चाखडियों आपी दो, रामने कहा, खडाव, खडाव का क्या करोगे, रामे कहुँ, चाखडियों, चाखडियोंनू शु करिश, बरतने कहा, इने सिहासन पर रखकर आपके लवटने तक सेवक की तर राजकाज करूंगा, तेमने सिहासन नूपर मुझी ने तमारा पाचा आवा सुधी सेवक नी जेम, राजकाज करिश, बरत का प्रेम देखकर राम, सिता और लक्ष्मन गदगध हो जाते है, बरतनो प्रेम जोईने राम, सिता ने लक्ष्मन गदगध थाई जाये छे, आनंदित थाई जाये छे, राम चंद्र आगे बढ़ कर भरत को गले लगाते है, अने राम चंद्र, राम ने जक्यवाई चे राम चंद्र, आगडवधी ने भरत ने प्रेम थी बेटी पड़े छे, खड़ाव लेकर भरत तथा नगरजन, राम और भरत की जय बोलते हुए विदा लेते है, चाखडियो लाई ने भरत तथा नगर्जनो राम ने भरत नो जय जय कार करता जय भरत की जय राम की जय बोलता बोलता रवाना थाई छे विदाई लेवी एडले रवाना थाऊ तो इस पाट का पाशंतर का आप अब अब्यास करेंगे अब शब्दार्थ यहां शब्दार्थ दिये है देखो कुटिया जहपडी शायद कदाचीत शक शंका निकट नजदीक चरण पैर दोश अपराध कर्तव्य फर्ज आदेश हुक्म आग्ण्या दो अर्थ है खडाऊ लकडी की बनी हुई पादू का यहां चित्र में दिखती है भरत के आथ में है राम की खडाऊ आगे मुहावरे है तो मुहावरे का अर्थ और वाक्य प्रयोग हमें करना है उत्तेजित होना मतलब गुस्सा होना लक्षमन उत्तेजित हो गए थे वाक्य है बेटे के जूठ बोलने पर पिताजी उत्तेजित हो गए दुसरा गले लगाना प्यार से मिलना कई दिनों के बाद आए बेटे को माने गले लगाया और पाठ का भी वाक्य प्रयोग कर सकते है राम ने भरत को गले लगाया आगे है गदगद होना मतलब पुलकित होना आनन्दित होना भरत का व्यवार देख कर सिता लक्षमन और राम गदगद हो गए इस प्रकार हमें वाक्य प्रयोग करना है सावद आगे दुसरा है सावदान हो जाना चोग करना हो जाना वाक्य प्रयोग करते है शेर की दहाड सुनकर सभी प्राणी सावदान हो जाते है इस प्रकार हमें सब्दार्थ और मुहावरेक का भी अभ्यास करना है अपनी नौटबुक में लिखना है आगे अभ्यास और स्वाध्य अगले वीडियो में देखेंगे प्रणाम